नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे परसेंटेज का पार्ट नंबर थ्री, ठीक है। पार्ट नंबर दो तक हमने कंप्लीट कर लिया। चलिए फिर हम पार्ट नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं और इसको फिनिश करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। पहला सवाल है, करा रमन की आय पैंतालीस हजार है, वह अपनी आय से इतने की बचत करता है, उसकी आय में 18 परसेंट की वृद्धि होती है और व्यय में 20 परसेंट की वृद्धि होती है, तो उसकी बचत में, यहाँ पर देखो रुपए में कमी वगैरह पूछा गया, हमें इससे कोई मतलब नहीं है अभी। साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे में आठ होता है। अगर उसकी इनकम हम आठ मान लें तो ये बताओ उसकी सेविंग कितनी हो गई, एक रुपए की, यानी कि एक्सपेंडिचर कितना हो गया, सात रुपए हो गया। आय में अठारह परसेंट की वृद्धि और व्यय में बीस परसेंट की वृद्धि, ठीक है। ये सवाल इस टाइप का करवा चुके हैं, थोड़ा हिंट दिया था कि इस चीज, इस टाइप की चीज पूछी जाती है। अब यहाँ पर हमने निकाल लेना है कि सेविंग में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। भाई डायरेक्ट गुणा करो, अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस बराबर में एक्स इंटू में वन परसेंटेज में आएगा, एक्स यहाँ पर भी परसेंटेज है, ठीक है, प्लस में सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस हो गया। क्योंकि भाई एक चीज देखो, हमें पता है कि इनकम किसके बराबर होगी, सेविंग प्लस एक्सपेंडिचर के। तो 144 और 40, 140 का डिफरेंस कितना हो गया, चार हो गया, यानी कि x बराबर कितना आ गया, चार परसेंट आ गई, यानी कि सेविंग में वृद्धि कितनी है, चार परसेंट की है। तो चार परसेंट की वृद्धि होगी, यानी कि ये कमी वाले तो आंसर हो नहीं सकते, वृद्धि वाले आंसर होंगे। अब यहाँ पर देखो चार परसेंट निकालना, हम ऐसे कर लेते हैं, हम इनकम में इनमें सब में सौ सौ का गुणा कर देते हैं, इस तरीके से हो गया। इसमें चार परसेंट की वृद्धि करोगे एक सौ चार, यानी कि हमें किसका मान निकालना, हमें चार का मान निकालना, यानी कि ये इनकम हमारे साथ थी, यानी कि आठ सौ का मान हमें दिया गया था पैंतालीस हजार, हमें चार का मान निकालना था, बात खत्म, क्योंकि वृद्धि की बात कर रहा था। चार दूनी आठ हो गया, यानी कि ये कैंसिल आउट हो गया, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो पंजे दस, दो सौ पच्चीस की क्या होगी, वृद्धि होगी, यही हमारा आंसर हो गया। अब इस टाइप का सवाल करवाया था, आसानी से हो गया। अगला सवाल कह रहा है यदि आय में पांच सौ रुपए की वृद्धि होती है तो उपभोग में कितनी वृद्धि होगी। अब एमपीसी यहाँ पर दिया गया था जीरो दशमलव पाँच, ये एक इकोनॉमिक्स का टर्म होता है जिसे बोलते हैं marginal propensity propensity to consume, ठीक है, टू कंज्यूम। अब ये होता है इकोनॉमिक्स टर्म। इसका मतलब ये होता है कि जितनी वृद्धि हो रही है उसके एक यूनिट पे पॉइंट फाइव की वृद्धि होगी, किस पर, उपभोग में। इसका मतलब ये होता है जैसे एक यूनिट पे पॉइंट फाइव की हुई, कितने यूनिट की है, 500 यूनिट की है, तो 500 यूनिट पर कितनी वृद्धि होगी, पॉइंट फाइव इंटू में 500 कर देंगे, यानी कि पचम पच्चीस, यानी कि ढाई सौ की क्या होगी, वृद्धि होगी उपभोग में। समझ गए होगे कि ये क्या चीज थी, थोड़ा इकोनॉमिक्स टर्म था। अगला सवाल करते हैं, जब किसी संख्या में सैतालीस एक बटे दो की वृद्धि होती है तो परिणाम 590 होता है, संख्या ज्ञात कीजिए। देखो हम इसको क्या लिख सकते थे, सैतालीस दशमलव पाँच लिख सकते थे। हमने मान ली संख्या 100 थी, 100 में सैतालीस दशमलव पाँच बढ़ेगा तो एक सौ सैतालीस दशमलव पाँच, इसी का मान दिया गया था 590। हमें निकालना क्या था भाई साहब, 100 का मान, यानी कि 590 बटे में हो गया वन फोर सेवन फाइव और ऊपर में हो जाएगा एक हज़ार। ये हमने पॉइंट का जीरो ऊपर बढ़ा लिया। अब यहाँ पर देखो कहाँ से पाँच ने पैंतालीस, यानी कि पंद्रह पना पचहत्तर हो रहा, नहीं बढ़ रहा। पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो गया, यानी कि ये पच्चीस बार कट रहा, ये एक हो गया, ये पच्चीस हो गया, ठीक है। पच्चीस चौकू सौ कर देंगे, यानी कि हमारा आंसर आ जाएगा क्या, चार सौ। कैलकुलेशन थी बस। अगला सवाल, पाँच बटे आठ किसी संख्या के साठ परसेंट के चालीस परसेंट के मान इतने हैं, संख्या ज्ञात कीजिए। पाँच बटे आठ किसी संख्या के, कोई बात नहीं, थ्री थ्री नाइन इंटू में आठ बटे में पाँच कर दो और यहाँ पर छः कर दो बटे में चार कर दो, बस इतनी कैलकुलेशन कर लो, आंसर आ जाना है। तो इधर चार दूनी आठ हो गया, ठीक है, यहाँ पर करेंगे छः पंजे तीस हो जाएगा, तीन बचा, फिर छचरंग छत्तीस, छः पंजे तीस हो जाएगा, इधर करेंगे पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, दो तीन छः, दो एकम दो, दो एकम दो, दो सौ छब्बीस कहीं लिखा है ऑप्शन में, आंसर लगा दो। अब जरूरी नहीं है एक संख्या लिख रहे हैं, फिर पाँच बटे में आठ लिख रहे हैं, फिर साठ परसेंट लिख रहे, फिर हम चालीस परसेंट लिख रहे, फिर बराबर में थ्री थ्री नाइन लिख रहे। इतना क्यों करना है भाई, करना यही है, लेकिन आपको स्टेप्स कटिंग करके जितना फास्ट कर सकते हो उतना। अब ये हम कैलकुलेशन कर रहे हैं ना, ये जो हमने काटा था फाइव सिक्स फाइव छः से, वो इसलिए यहाँ पर तीस लिख दिया, जैसे थ्री थ्री नाइन अपॉन में सिक्स लिखा, छः पंजे तीस, तीन बचा, छह रंग छत्तीस, फिर तीन बचा। हमें पता है कि ये जो जीरो है ना, ये ऊपर गए हैं दुनिया भर के, तो एक बार इसीलिए छः पंजे तीस और लिख लिया, क्या दिक्कत है, वो दिमाग में थोड़ा बहुत चलेगा ना। हाँ, अगर ऑप्शन यही लिख दे two two six, two two six zero, two two six double zero, तब आपको एग्जैक्ट करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा ऑप्शन चाहता नहीं है तो हम करेंगे नहीं। अगला सवाल, लगातार तीन महीनों में ईंधन की कम कीमत इतने इतने की घट जाती है, लेकिन चौथे महीने में पच्चीस परसेंट बढ़ जाती है। इसकी मूल कीमत की तुलना में चौथे महीने में ईंधन की कीमत में कितने परसेंट की वृद्धि हुई? तो भैया देखो, यहाँ पर सिंपल सा हमें क्या करना, सक्सेसिव मेथड लगाना, जब भी ज्यादा आ जाए सक्सेसिव लगा दो, बात खत्म। पंद्रह परसेंट का मतलब होता है पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस, यानी कि बीस से तीन कम कर देंगे सत्रह। बारह परसेंट का मतलब होता है चार तीन बारह, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, यानी कि पच्चीस से तीन कम हो गया तो बाईस बच गया, ठीक है। फिर दस परसेंट घटी यानी कि दस से नौ हो गया, पच्चीस परसेंट बढ़ी यानी कि एक बटे चार, चार से पाँच हो गई। अब इसमें जो कट रहा पहले काट लो, पचम पच्चीस हो गया, फिर दो दूनी चार, दो एकम दो हो गया, अब तो कुछ कटेगा, कुछ भी नहीं कटेगा, दो दूनी चार हो गया, पाँच को बीस हो गया, यानी कि बीस मतलब दो हजार इधर आ गया। सत्रह ने में एक सौ तिरपन होता है, गुणे में ग्यारह कर देंगे। देखो ग्यारह का मल्टीपल लास्ट टर्म ऐसे ही लिख दो, इनको जोड़ा पाँच तीन आठ, इनको जोड़ा पाँच एक छः, फर्स्ट टर्म आपको ऐसे ही उतार देना बस, यानी कि इधर कितना हो गया सोलह सौ तिरासी हो गया, यानी कि वृद्धि वाले तो आंसर हो नहीं सकते, कमी वाले आंसर होंगे। तो यहाँ पर एक चीज देखना कितने का हुआ, यानी कि डिफरेंस करेंगे, दस से तीन गया तो सात हो गया, नौ से आठ गया तो एक हो गया, नौ से छह गया तीन हो गया, बटे में दो हजार हो गया, गुणे में सौ हो गया। अब आपको क्या लगता है कि यहाँ पर आपका पूरा नंबर आ जाएगा निकल कर? नहीं आएगा, पॉइंट में आएगा, तो आंसर लगा दो, बाकी तो आप कर ही लोगे।
पंद्रह हो गया, पंद्रह दूनी तीस भाई दो एकम दो हो गया, दो पंजे दस, दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस हो गया, और पॉइंट एक के बाद आ चुका, एक नीचे जीरो था उसकी वजह से आ जाएगा, आंसर आ गया। लेकिन कैलकुलेशन करनी नहीं थी इतनी, करते तो आप बेवकूफ़ हैं, क्योंकि आपको पता है पॉइंट में आना तो बारह परसेंट तो आंसर हो ही नहीं सकता। अब वृद्धि वाले आप कैंसिल आउट कर चुके। अगला सवाल, जब एक पत्रिका का मूल्य तीस परसेंट घटाया गया तो उसकी बिक्री में सत्रह परसेंट की वृद्धि हो गई, कुल राजस्व में क्या होगा? देखो मूल्य होता ना प्राइस और उसकी सेलिंग में दोनों एक दूसरे से क्या होते हैं, मल्टीपल वाले प्रोडक्ट वाला फंक्शन बनाते हैं। तो इसमें डायरेक्ट हमें करना है, तीस परसेंट घटाया गया, सत्तर परसेंट बढ़ाया गया, प्लस माइनस माइनस तीस गुणे में सत्तर बटे में सौ। अब यहाँ पर देखो बिल्कुल डिटेल में एक्सप्लेन करने जाएंगे तो, तो फिर पॉसिबल हो गई, ये बुक भी खत्म करवा ली हमने और सब कुछ हो गया। और मैं आशा करता हूँ इतना तो आप लोगों को पता होगा। प्लस का आया यानी कि वृद्धि होगी तो कमी वाला आंसर हो नहीं सकता आंसर। ये चीज ध्यान रखना, थोड़ा आपको पता होना चाहिए, आपने प्रैक्टिस कर रखी होनी चाहिए, तभी स्पीड से रिवीजन हो पाएगा। ठीक है, अगला सवाल, पहले वर्ष के दौरान एक कस्बे की जनसंख्या में 10 परसेंट की वृद्धि हुई, दूसरे वर्ष में 10 परसेंट की कम हो गई, दूसरे वर्ष के अंत में इसकी जनसंख्या इतनी थी यानी कि four seven three double two थी, और पहले वर्ष की जनसंख्या यानी कि वृद्धि ग्यारह और कमी नौ कर दो, तो ग्यारह चौक चवालीस, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह दूनी बाईस हो गया। इधर करेंगे तो नौ पन्ना पैंतालीस ज्यादा हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, सात बचा, नौ अट्ठे बहत्तर ज्यादा आ जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ हो गया, बचा सात तो नौ अट्ठे बहत्तर, कहीं सेवन फोर सेवन एट लिखा है भाई, ये लिखा नहीं, यहाँ लिखा नहीं, आंसर लगा दो। अब इसमें आप देखो सक्सेसिव वगैरह लगा रहे वो भी ठीक है, या फिर आप इस तरीके से लिख रहे या फिर रेशियो बनाकर डायरेक्ट लिख रहे, तब भी आप लिख तो रहे ना कुछ ना कुछ। और यहाँ पर आपको डायरेक्ट यही चीज है लिखना है भाई, जीरो को वो वैल्यू नहीं दे रहा है तो आपको क्यों देनी है? डॉक्टर ने तो कहा नहीं कि नहीं भैया आप जीरो लिखो, नहीं करना है भाई। अगला सवाल, x का 35 परसेंट वाई का 40 परसेंट, तो एक्स वाई का मान हमेशा ध्यान रखो भाई, ये कैंसिल आउट हो गया, इनको देख लो पांच सत्ते पैंतीस, पांच अट्ठे चालीस, जैसे ही ऐसे लिख लिया, x का मान इधर वाला होगा, वाई का मान इधर वाला होगा, यानी कि आठ रेशियो सात आ गया, आपको पेन नहीं चलाना पड़ेगा। यहीं पर टाइम सेव होता है। देखो टफ सवाल आते हैं, वहां पर टाइम सेव किसी को औकात नहीं कर ले, वहां बैठ के आप ट्रिक नहीं बना पाओगे, उनको आप बेसिक से ही करोगे। जो सवाल इजी है ना, यहाँ पर टाइम सेव होता है, ये यहाँ पर सेव कर लिया तो टफ सवाल आप आसानी से कर लोगे। अगला सवाल, रवि के वेतन में पहले 50 परसेंट की कमी हुई, बाद में 50 परसेंट की वृद्धि हुई, उसका अंतिम वेतन उसके प्रारंभिक आरंभिक वेतन की तुलना में कितना कम था? आसान है भाई, जब भी ये दोनों सेम आ जाएं हमेशा तो माइनस में आएगा यानी कि कमी की बात होगा, और जो भी दी जाए वृद्धि यानी कि रेट दी जाए उसका स्क्वायर बटे में सौ कर दो, यानी कि पचास का स्क्वायर पच्चीस यानी कि पच्चीस सौ बटे में सौ कर देंगे, यानी कि पच्चीस परसेंट का लॉस आ जाएगा, यानी कि कमी हो जाएगी। क्योंकि देखो फार्मूला जब हम लोग लगाते हैं plus minus A plus minus का बी प्लस माइनस का ए बी अपॉन में हंड्रेड, तो यहाँ पर माइनस का पचास, इधर प्लस का पचास, प्लस माइनस क्या आ जाएगा, इधर माइनस हो जाएगा पचास गुणे में पचास बटे में सौ, तो ये कैंसिल आउट हो जाता है जब भी वृद्धि और कमी की बात कर रहा है, तो इसीलिए ये चीज बचती है, केवल यही डायरेक्ट आंसर हो जाता है। अगला सवाल करते हैं, एक व्यक्ति अपने मासिक वेतन के 15 परसेंट के बराबर की राशि का मासिक भुगतान ऋण चुकौती के लिए करता है, शेष वेतन का 75 परसेंट वह खर्च करता है, 425 बचाता है, उसका मासिक वेतन बताना। इतना आसान सवाल है। 15 परसेंट बराबर की राशि का मासिक भुगतान कर दिया, फिर शेष की बात कर रहा है, यानी कि 425 यहाँ पर बटे में पचासी कर दो, पचहत्तर परसेंट और खर्च कर दिया पच्चीस कर दो, बस खत्म हो गया। सत्रह पना पचासी हो गया, सत्रह दूनी चौंतीस हो गया, बचा आठ, सत्रह पना पचासी, पच्चीस से पच्चीस कैंसिल, ऊपर जीरो दुनिया भर के होंगे, दो के साथ कहीं जीरो चिपके हैं, बस खत्म हो गया। अब यहाँ से इस तरीके से लिख रहे हो, मैं बार बार इसलिए लिख रहा हूँ ये चीज कि आप लोग ये चीज ना करें, क्योंकि आप लोगों ने बहुत टाइम खराब किया है इस चीज़ों पर। अब नहीं करना है, अब आपको जितना स्टेप्स कटिंग कर सकते हो उतना करना है। अगला सवाल, एक इमारत का वर्तमान मूल्य इतना, एक वर्ष के बाद इसका मूल्य बढ़कर इतना हो जाता है, इमारत के मूल्य में हुई प्रतिशत वृद्धि कितनी होगी? देखो सवाल आसान है, जो जितना टाइम सेव कर ले उसके लिए बेटर होगा। भाई यहाँ पर तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल आउट हो गए, अब दो छक्के बारह, दो चौकू आठ, या तो चार से भी कर सकते हैं, नहीं कटेगा क्योंकि ये चार से नहीं कट रहा, लास्ट के दो डिजिट हमने देख लिए, ठीक है। दो सत्ते चौदह, दो तीन छः, भैया यहाँ पर नौ की वृद्धि हुई किससे, चौंसठ से, गुणे में हो गया सौ, यानी कि इधर सोलह हो गया, इधर पच्चीस हो गया, दो सौ पच्चीस बटे में सोलह हो गया। अब यहाँ पर देखो निकटतम पूर्णांक पूछा है, यानी कि सोलह कम सोलह, छह बच गया, सोलह चौकू चौसठ, चौदह के आसपास। अब यहाँ पर ऑप्शन देखो, ऑप्शन कितने बढ़िया दिए गए, आपको थोड़ा सतर्क रहना, ऐसा नहीं चौदह लगा के निकल लिए। यहाँ पर आपने किया कि सोलह चौकू चौसठ, बचा कितना है, एक बचा है, यानी कि अभी क्या करोगे, पॉइंट लगाओगे, जीरो बढ़ाओगे, अभी भी भाग नहीं गया, यानी कि इसके बाद जीरो आएगा। अगर बाई चांस चौदह दशमलव पांच आ जाता या छह आ जाता या सात आ जाता या आठ, तो आपका आंसर पंद्रह परसेंट होता, लेकिन यहाँ पर तो छोटा आया इसलिए चौदह परसेंट आंसर रहा। ये ध्यान रखना, पांच से बड़ा आ जाएगा तुरंत चौदह राउंड ऑफ होकर पंद्रह बन जाएगा पॉइंट के बाद। अगला सवाल, मोहन अपने कुल मासिक वेतन में से 20 परसेंट घर के किराए पर व्यय करता है और शेष वेतन का 50 परसेंट अपने कुल घरेलू खर्चों पर व्यय करता है, वह इतने की बचत करता है तो उसका मासिक वेतन। बस आप बिल्कुल कर लो, कुछ नहीं सोचना भाई, इतना खर्च कर दिया आठ बचा, पचास खर्च कर दिया पांच ही बचा, आठ एकम आठ हो गया, आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह, आठ पन्ने चालीस, पांच दूनी दस, पांच छक्के तीस, पचास पच्चीस, टू सिक्स फाइव कहीं लिखा है आंसर। ज्यादा टाइम नहीं देना जीरो को भैया, कसम खा लो नहीं। अगला सवाल, एक दुकान में एक लैपटॉप की मूल्य 35 परसेंट कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप बिक्री में 20 परसेंट की वृद्धि होती है। लैपटॉप की बिक्री से दुकान के कुल आय पर क्या प्रभाव पड़ा? भाई देखो फिर वही आ गया प्राइस और बिक्री की बात, प्रोडक्ट वाला सवाल आ गया। 35 की कमी हुई, 20 की वृद्धि हुई, प्लस माइनस माइनस होता है, 35 गुणे में 20 बटे में 100 हो गया, बीस पंजे सौ, पाँच सत्ते पैंतीस, ये कट के पूरा सात बना दिया। इनका डिफरेंस पाँच हो गया, तीन से दो गया एक, वो भी माइनस का, यानी कि हमें यहाँ पर माइनस का मिला, यानी कि वृद्धि वाले तो आंसर हो नहीं सकते, और बाईस आंसर हो गया कमी का। अगला सवाल करते हैं भाई, जब किसी वस्तु की कीमत में 20 परसेंट की वृद्धि की जाती है तो उसकी बिक्री में 20 परसेंट की कमी हो जाती है, आय पर शुद्ध प्रभाव क्या होगा? अब ये दूसरी बार सवाल आया, बस इसकी एंडिंग हो गई यहीं पर। 50 वाला भी कर लिया, यहाँ पर भी वृद्धि और कमी हो रही है तो हमेशा आंसर क्या होगा, 20 गुणे में 20 और बटे में 100, और वृद्धि वाला तो हो नहीं सकता कभी भी, ये ध्यान रखना। यानी कि क्या हो गया, चार परसेंट की कमी वाला आंसर। हमेशा ध्यान रखना, वृद्धि और कमी की बात करेगा तो हमेशा निगेटिव में आंसर आएगा जब यहाँ पर रेट सेम दी जाए, बस। ठीक है, क्या करना है, आर स्क्वायर अपॉन में हंड्रेड, और हमेशा क्या होगी, कमी होगी, ये ध्यान रखना। ठीक है, दो बार हो गया, अब इसको नहीं करवाएंगे। अगला सवाल, रवि अपने आय का 20 परसेंट पेट्रोल पर व्यय करता है, शेष आय का एक तिहाई घरेलू खर्च पर व्यय करता है और शेष उसकी बचत यदि पेट्रोल पर इतना खर्च करता है, शेष और शेष उसकी बचत है, यदि वह पेट्रोल पर इतना खर्च करता है तो घरेलू खर्च ज्ञात कीजिए। अब ये सवाल ये थोड़ा ट्विस्ट कर दिया। देखो 20 परसेंट पेट्रोल पर खर्च कर देता है, 20 परसेंट का मतलब हो गया एक बटे में पाँच, एक बटे तीन का मतलब हो गया एक बटे में तीन, इनका दोनों का एलसीएम हमने मान ली टोटल आय हो गई पंद्रह, यानी कि इसका एक बटे पाँच, यानी कि एक बटे पाँच भाग का मतलब तीन रुपए उसने किस पर खर्च कर दिए, पेट्रोल पर खर्च कर दिए। और कह रहा था शेष आय का, यानी कि पंद्रह में से तीन इधर खर्च हो गए, बचे कितने, बारह, बारह का एक बटे तीन पेट्रोल सॉरी घरेलू खर्च पर, तो तीन चौकू बारह, चार रुपए इस पर खर्च कर दिए। इस तीन का मान हमें पचहत्तर सौ दिया गया था, यानी कि पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस सौ गुना हो गया, इसका भी पच्चीस सौ गुना कर दो, यानी कि पच्चीस चौकू सौ, यानी कि दस हजार हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, 2020 में किसी शहर की जनसंख्या में 10 परसेंट की वृद्धि हुई और फिर 2021 में 8 परसेंट की कमी हुई। 2020 के आरंभ में इसकी जनसंख्या के सापेक्ष 2021 के अंत में शहर की जनसंख्या में हुआ प्रतिशत परिवर्तन बताना। भाई देखो 10 की वृद्धि हुई, 8 की कमी हुई, प्रोडक्ट वाला सवाल चल रहा है भाई। 10 परसेंट की वृद्धि हुई, 8 की कमी हो गई, प्लस माइनस माइनस दस गुणे में आठ बटे में सौ, यानी कि ये जीरो चला गया, 10 से 8 गया 2, माइनस का पॉइंट एट, दो से एक गया एक, दस से आठ गया तो दो, यानी कि वन पॉइंट टू प्लस का आया, इसका मतलब वृद्धि कमी वाला हो नहीं सकता। आंसर लगा दो वन पॉइंट टू की वृद्धि। भाई इतनी कम वृद्धि हुई, इतनी कमी हुई, डायरेक्ट फार्मूला लगा दिया, बात खत्म। नहीं तो सक्सेसिव लगाते रहो आराम से, उससे भी आ जाएगा। अगला सवाल, एक बाइक के मूल्य में 10 परसेंट की वृद्धि की गई और फिर 8 परसेंट की वृद्धि की गई, बाइक के मूल्य में शुद्ध प्रतिशत वृद्धि। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखेंगे, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे। फार्मूला जो अभी पिछला सवाल किया उसी टाइप से है, आप लोग लिखेंगे, इसमें बस वृद्धि हो रही है। अब यहाँ पर नेक्स्ट ना, हाँ ठीक है, संख्या इतने में 15 परसेंट की वृद्धि पर यह बढ़कर इतनी हो जाएगी। अब देखो कैलकुलेशन का खेल यहीं पर आता है। वैसे जनरली हम क्या करते थे, इसका 115 बटे में 100 कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा कैलकुलेटिव बन रहा है ना, तो हम ऐसा करेंगे नहीं करेंगे। हम क्या करते हैं, हम छप्पन पचास प्लस में छप्पन पचास का कितना परसेंट कर लेते हैं, पंद्रह परसेंट जोड़ देते हैं। बस ऑप्शन ये देखना, लास्ट के दो डिजिट देख लो भाई, यहाँ पर पचपन दे रहा, यहाँ पर पच्चीस दे रहा, यहाँ पर पचास, यहाँ पर पचहत्तर, बस खत्म हो गई कहानी। यानी कि एक जीरो तो कट गया, इसका मतलब पॉइंट के बाद एक नंबर आना है, क्योंकि नीचे एक ही तो दस बचा है। तो सिंपल सी बात है, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, क्योंकि पॉइंट के बाद एक ही नंबर नहीं है, इन्हीं दोनों में से एक ऑप्शन होगा। अब यहाँ पर देखना, जो भी आएगा फाइव सिक्स फाइव जीरो में यहाँ पर जोड़ते जाएंगे, पंद्रह अपना पचहत्तर, यानी कि पॉइंट के बाद फाइव आएगा, फाइव आएगा, पंद्रह छक्का नब्बे और सात सत्तानवे हो गया, यानी कि सात आएगा, बस खत्म हो गया सवाल। लास्ट में हमें सेवन पॉइंट फाइव चाहिए, खत्म। उतना ही काम करना जितनी जरूरत है, हमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना, पेपर में वैसे भी टाइम कम होता है। अगला सवाल, एक विद्यार्थी के अंक दस से बढ़कर बारह हो गए, प्रतिशत वृद्धि, बिना पेन चलाए सोचना है, बिल्कुल भी नहीं। दस से बारह हो गया, दो बढ़ा दो बटे में दस, दो पंजे दस, या तो बीस परसेंट डायरेक्ट लगा दो, ठीक है। पेन नहीं चलाना, चला लिया तो कसम खा लेना, अपनी बेइज्जती करवा रहे हो तुम। हाँ फिर को क्या हुआ, एक शहर के बीस परसेंट जनसंख्या युद्ध के कारण मृत हो गई और शेष जनसंख्या में पाँच परसेंट की वृद्धि एक महामारी में मारे गए। यदि शहर की जनसंख्या वर्तमान में इतनी थी तो युद्ध से पूर्व शहर की जनसंख्या कितनी है? देखो भाई, वर्तमान में वन फाइव टू है, बीस परसेंट युद्ध मर गए थे ना तो आठ बचे होंगे, पाँच परसेंट ये चले गए तो पचानवे बचे होंगे, उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन, उन्नीस पना पचानवे, आठ से आठ कैंसिल हो गया, पाँच दूनी दस, कहीं दो के साथ जीरो चिपके, आंसर लगा दो। भाई इस तरीके से नहीं लिखना है ना, सक्सेसिव वगैरह पे आप पे जाना है। इस तरीके से लिख रहे हो कि भैया हमें रचा रचा के वो एग्जामिनर हमें डबल नंबर दे देगा, वो कहीं नहीं, पर वो कच्चा कट जाएगा आपका। अगला सवाल करते हैं। एक व्यक्ति की मासिक आय इतनी थी, इसका पच्चीस परसेंट कर पर, शेष आय का तीस परसेंट घरेलू व्यय पर और इसके पश्चात शेष आय का दस परसेंट मनोरंजन पर खर्च करता है। वह अपनी आय के शेष भाग की बचत करता है। उक्त आंकड़ों को सभी बारह महीनों के लिए समान मानते हुए वह व्यक्ति प्रतिवर्ष कितनी बचत करता है? तो भैया पचास हजार रुपए थी, यानी कि पाँच, ठीक है। यहाँ पर एग्जैक्ट हमसे डाटा पूछा, लेकिन नंबर सभी अलग अलग लिखे थे, ऐसा तो है नहीं कहीं पे कुछ सेम लिखा हो, तो फिर ठीक है हम ऐसे ही कर लेते हैं। पाँच गुणे में पच्चीस परसेंट कर पर चला गया तो बचा कितना पचहत्तर, तीस परसेंट शेष का घरेलू पे चला गया, बचा कितना सत्तर, फिर इसके पश्चात शेष आय का दस परसेंट मनोरंजन पे चला गया, बचा कितना नौ, ठीक है। इनका गुणा कर लेते हैं, तो सबसे पहले पचम पच्चीस हो गया, पाँच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस हो गया, गुणे में सात, सात पंजे पैंतीस, उनचास और तीन बावन हो गया, सात या इक्कीस और पाँच छब्बीस हो गया, गुणे में नौ, नौ पन्ना पैंतालीस हासिल लगा चार, नौ दूनी अट्ठारह और चार बाईस हो गया, हासिल लगा दो हो गया, नौ छक्का चौवन, चौवन और दो छप्पन हो गया, हासिल लगा पाँच हो गया, नौ दूनी अठारह और पाँच तेईस हो गया। यानी कि यहाँ पर हमें बारह महीने के लिए निकालनी थी तो बारह का गुणा, भाई ये प्रत्येक महीने का आया ना, मासिक आय पर काम कर रहे थे, और बारह महीने के लिए तो बारह का गुणा कर देते हैं, बारह पंजे साठ हो गया, बारह दूनी चौबीस छः तीस हो गया, फिर बारह छंग बहत्तर और तीन पचहत्तर हो गया, हासिल लगा सात हो गया, बारह तीन छत्तीस और सात तैतालीस, बारह दूनी चौबीस और चार अट्ठाईस, कहीं अट्ठाईस पैंतीस लिखा है, इसमें तो नहीं लिखा, इसमें लिखा है, आंसर आ गया। जीरो से हमने कोई मतलब रखा नहीं। अच्छा आंसर इसका सी होगा, ठीक है, मैंने गलती से लगा दिया। तो ये चीज समझ लो, आपको नहीं करना है। वैसे क्या करते हैं आप भाई, पचास हजार लिख रहे, ठीक है, फिर पच्चीस परसेंट तो पचहत्तर परसेंट कर रहे, फिर तीस परसेंट तो सत्तर परसेंट बची, फिर दस खर्च कर दिया, फिर नब्बे परसेंट बची, फिर गुणे में आप कर देते बारह का गुणा, अब ये आंसर आता। इतना करना क्यों, हमने एक लाइन में इतना लिखा, गुणा करते चले गए, बात खत्म। गुणा तो एट द एंड करना ही करना। कभी कभी कैलकुलेशन आसान हो जाती है, जैसे मुझे इसमें लग रहा है कि आसान हो जाएगी, क्योंकि पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौकू सौ हो गया, इधर करेंगे चार तिया बारह, तो तीन तरका नौ, नौ में इक्यासी हो गया, इक्यासी गुणे में सात गुणे में पाँच, इतना करना पड़ता। पाँच एकम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस गुणे में सात, तो सात पंजे पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस। हाँ थोड़ी कैलकुलेशन आसान हो जाती, लेकिन आप स्पीड से करेंगे ना तो टाइम सेव यहाँ पर भी कर लेंगे, ऐसा कुछ नहीं कि कर नहीं सकते, ठीक है, इतना कुछ टफ भी नहीं था। अगला सवाल करते हैं। एक संख्या का इतना परसेंट और ग्यारह दशमलव सात पाँच है तो सर संख्या क्या है? भाई सिंपल सा आपको सिंपल दिख रहा होगा सवाल में कि तेईस दशमलव पाँच का पाँच गुना हो रहा है, कहीं पाँच के साथ कहीं जीरो वगैरह चिपका हुआ दिख रहा, आंसर लगा दो। बस आपको यही सोचना, आप ये सवाल कर लेंगे, आप इस तरीके से करेंगे मुझे पता है, लेकिन आप ये कर लेंगे, मैं नहीं चाहता हूं कि आप इस तरीके से करें। आप देखो ना, ये इसका पांच गुना हो रहा है, पांच गुना हो रहा है, बस हमें ऑप्शन में देखो एक ही जगह पांच लिखा दिख रहा है, बस खत्म हो गई कहानी। क्यों हमें पंचायत में पढ़ाना है भाई। अगला सवाल करते हैं। शुभम वार्षिक परीक्षा में 600 में से 345 अंक प्राप्त करता है, परीक्षा में उसके द्वारा प्राप्त अंकों का परसेंटेज क्या है? भाई 600 में से उसने 345 किए, तो देखो छह चौक चौबीस, छह पंजे तीस कर देंगे, चार बचा छह सत्ते बयालीस, छह पंजे तीस, कहीं सत्तावन पांच लिखा है क्या? आंसर लगा दो बस। यहाँ पर भी जीरो से कोई मतलब नहीं, नहीं तो इस तरीके से फिर लिख रहे हैं आप, नहीं हमें पूरा लिखना ही लिखना है, तो भाई साहब हो गया काम, फिर तो लिखते रहो। अगला सवाल, विमल किसी परीक्षा में 46 परसेंट अंक प्राप्त करता है, फिर भी परीक्षा में 10 अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है। वह बावन परसेंट अंक प्राप्त करता तो उसे न्यूनतम योग्यता अंकों से 8 अंक अधिक प्राप्त होते। परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक कितने हैं? तो भैया एक चीज बताओ, हमें दो कंडीशन दी गई, दोनों कंडीशन में कहीं ना कहीं पासिंग मार्क्स की बात चल रही है, यानी कि एक इधर रही होगी। पहली कंडीशन में उसने छियालीस परसेंट अंक प्राप्त किए, दस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, उसे दस और मिल जाते तो वो पास हो जाता। अब दूसरी कंडीशन में क्या हुआ, उसे बावन परसेंट मिल गए और उसने आठ अंक अधिक मिले। अगर भैया आठ कम हो जाते तब भी पासिंग हो जाता, मतलब पास हो जाता वो। इन दोनों को बराबर कर दो। अब ये लिखना तो आप लोगों को आता होगा, लेकिन यही चीज तो है, आपको स्टेप्स कटिंग करनी है। आपको पता है कि नंबर ऐड हो जाते हैं और परसेंटेज का डिफरेंस हो जाता है, यानी कि छह बराबर अठारह डायरेक्ट आपको क्वेश्चन में देख के लिखना था।
समझ गए बात को? बस यहाँ पर हम छियालीस बराबर निकाल लेते हैं, अभी बताते हैं क्यों निकालने हैं। तीन गुना हो रहा था, इसका भी तीन गुना, तीन छह अठारह, तीन चौको बारह, एक तेरह, एक सौ अड़तीस नंबर लाता अगर तो वो दस नंबर से फेल हो जाता, यानी कि उसे पास होने के लिए इतना नंबर चाहिए था वन फोर्टी एट। भाई यही तो कह रहा था, छियालीस परसेंट नंबर लाया तो दस से फेल हो गया, यानी कि हमने छियालीस बराबर लाया तो मतलब एक सौ अड़तीस नंबर लाया, दस और चाहिए थे पासिंग के लिए, यही नंबर चाहिए, वो यही क्वेश्चन में पूछ रहा था। ठीक है, अगला सवाल, पहली संख्या का इतना परसेंट दूसरी संख्या के इतना परसेंट है, यदि पहली संख्या में से दूसरी संख्या घटा दी जाए तो उत्तर इतना प्राप्त होता है, दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। अब देखो यहाँ पर पहली संख्या का साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे में आठ, दूसरी संख्या का साढ़े सैंतीस परसेंट मतलब क्या होता है, तीन बटे में आठ। परसेंटेज तो देखो याद करनी पड़ेंगे, नहीं याद करोगे तो भैया वो तो आपके सर ने जरूर लिखवाई होंगी, मैं मान, मान ही नहीं सकता कि लिखवाई ना हो। ठीक है, ये आपको भी पता होगा। हमने आपको बताया था कि अगर आप इतना कंडीशन निकाल लिए, हमेशा ध्यान रखो ये इसका नंबर हो गया, ये इसका नंबर हो गया। कह रहा था पहली संख्या में दूसरी संख्या घटा दी जाए, यानी कि दोनों का डिफरेंस, तो तीन ये हो गई तीन और तीन से एक गया दो, दो का मान दे दिया चौदह अट्ठाईस। बोला था योग तो तीन एक चार का मान दो गुना कर दो, दो अट्ठे सोलह, दो दूनी चार हो गया और चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस छप्पन कहीं चिपका है क्या आंसर। ये यहाँ पर टाइम बहुत सेव होता है स्टेप्स कटिंग करके। आप अगर यहाँ पर देख पाते, अगर दिमाग चलता तो एक बटे में आठ, तीन बटे में आठ, यानी कि तीन पहले का हो गया तो आपको तीन एक डायरेक्ट लिखना था बस। आप कैलकुलेशन दो बराबर कुछ और सम चार बराबर कुछ, बस। लेकिन आप कर तभी पाओगे जब अच्छी खासी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। एक परिवार की मासिक आय पैंतालीस हजार है, मासिक आय में से बीस परसेंट भोजन पर खर्च किया जाता है, बीस परसेंट घर के किराए पर खर्च किया जाता है, पाँच परसेंट खरीदारी पर खर्च किया जाता है, दस परसेंट व्यक्तिगत खर्च पर खर्च किया जाता है और बाकी की बचत होती है। उन्होंने यदि उन्होंने अपनी मासिक बचत का बारह परसेंट गरीबों का दान करने का निर्णय लिया है तो वे गरीब को कितनी राशि दान में देंगे? बहुत आसान है, पैंतालीस हजार था, बीस परसेंट भोजन पर किया और बीस परसेंट घर पर किया, पच्चीस यहाँ पर किया, ये यहाँ पर किया। अब एक चीज देखना, सब जगह कॉमा लगा है, कहीं ऐसा नहीं बोला शेष का, तो सबको जोड़ लो, बीस बीस चालीस, चालीस और पाँच पैंतालीस, पैंतालीस और दस पचपन हो गया और बाकी की बचत होती है, यानी कि अगर सौ में से उसने पचपन खर्च कर दिया तो बचा कितना, पैंतालीस, यानी कि पैंतालीस का पैंतालीस परसेंट ये सेविंग है। सेविंग का बारह परसेंट उन्होंने क्या किया, दान कर दिया गरीबों को, तो ये आ गई गरीबों की राशि, यही हमें निकालना था। कैंसिल आउट जीरो से जीरो हो गया, यानी कि यहाँ से एक जीरो ये चला गया, पाँच दूनी दस, पाँच ने पैंतालीस हो गया, दो छक्के बारह हो गया, तो छः पंजे तीस हो गया, छः चौक चौबीस, चौबीस और तीन सत्ताईस गुणे में नौ हो गया, जीरो हो गया, नौ सत्ते तिरसठ हो गया, नौ दूनी अट्ठारह और छः चौबीस, यानी कि चौबीस तीस कहीं लिखा है, आंसर हो गया। ठीक है, थोड़ा सा अच्छे से सवाल पढ़ोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगला सवाल, खेल का एक सर्वेक्षण आयोजित किया गया था, उस सर्वेक्षण में कुल 360 लोगों ने भाग लिया। सॉकर पसंद करने वाले वालों की संख्या चौवन है। सर्वेक्षण में शामिल लोगों में से कितने परसेंट लोग सॉकर पसंद करते हैं? तो नौ चौक छत्तीस हो गया और नौ छक्का चौवन हो गया, पंद्रह चौकू साठ हो गया, आंसर आ गया। बस ओरल आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन आप सोचेंगे तभी। ये कोई बहुत बड़ी चीज हमने नहीं बता दी आपको। तो ये कैंसिल आउट हो गया, नौ छक्का चौवन हो गया, नौ चौक छत्तीस हो गया, यानी कि साठ बटे में चार, पंद्रह परसेंट। अगला सवाल, ए का पंद्रह परसेंट रेशियो में बी का पच्चीस परसेंट और दिया गया समानुपात में आठ अनुपात में ग्यारह, तो ए और बी का रेशियो में बताना। अब थोड़ा सावधानी रखनी है, कुछ नहीं करना था, क्या करना था, आठ गुणे में पच्चीस और ग्यारह गुणे में पंद्रह, आंसर आ गया। पचम पच्चीस हो गया, पाँच तिया पंद्रह हो गया, यानी कि यहाँ पर आठ पन्ने चालीस बटे में तैतीस आंसर। अब आप अगर इस तरीके से लिख रहे हैं ए का पंद्रह परसेंट बटे में बी का पच्चीस परसेंट बराबर में लिख रहे आठ बटे में ग्यारह, तो भैया किसको दिखाने के लिए? अब फिर आप यहाँ से ए और बी का रेशियो निकालेंगे, कोई मतलब ही नहीं बन रहा। अगला सवाल, गेहूं के मूल्य में 20% कमी के कारण गृहिणी को 1200 में 4 केजी अधिक गेहूं खरीद पाती है, प्रति केजी घटा हुआ मूल्य में बताना। देखो 20% कमी हुई तो 4 केजी गेहूं अधिक, 100% अगर कमी हो जाती तो बीस पंजे सौ यानी कि पच्चीस सॉरी बीस चौको पाँच चौको बीस केजी गेहूं फ्री में मिलता है, इससे ज्यादा नहीं मिल सकता था। यानी कि टोटल क्वांटिटी हमें 20 केजी मिल रही थी, ठीक है, कब, प्रेजेंट में, यानी कि रुपए कितने पड़ रहे थे 20 केजी के, 1200, यानी कि प्रेजेंट रेट क्या हो गया 60 रुपए। अगर वो पूछ लेता पहले वाला प्राइस क्या था, इसका मतलब 20 केजी अभी मिल रहा, 4 केजी पहले कब मिल रही होगी, अभी तो अधिक मिलने लगी ना, यानी कि 16 केजी मिल रही होगी पहले। तो अगर पहले का प्राइस पूछ ले तो हम इस तरीके से बात कर देंगे, ये जो कमी हुई है उससे पहले का प्राइस हो गया, ठीक है। अगला सवाल, ए के 15% बी के 35% के गुणनफल को सी के 21% से विभाजित करने पर उत्तर के रूप में 37 प्राप्त होता है। यदि ए और बी के गुणनफल को सी से विभाजित किया जाए तो उत्तर क्या होगा? करा ए का 15% और बी के 35% का गुणनफल सी के 21% से विभाजित किया जाए तो उत्तर के रूप में हमें 37 प्राप्त होता है। कह रहा है यदि ए और बी के गुणनफल को सी से विभाजित किया जाए तो आंसर क्या होगा? तो कुछ बचा है सवाल में? कुछ भी नहीं बचा भाई, बस कैलकुलेशन बची। ये परसेंटेज से एक परसेंटेज चला गया, ठीक है, सात तिया इक्कीस हो गया, सात पंजे पैंतीस हो गया। अब यहाँ पर देखना ए इंटू में बी अपॉन में सी, ये परसेंटेज अभी बचा है, यानी कि परसेंटेज नीचे सौ लेके आएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा सैंतीस सौ, बटे में हो गया पंद्रह, गुणे में हो गया पाँच, ये काट भी तो सकते थे तीन पंजे पंद्रह, यानी कि यहाँ पर पच्चीस लिख लो, ये हटा दो सब, पच्चीस, तो पच्चीस चौकू सौ हो गया और बराबर में चार सत्ते अट्ठाईस हो गया और चाहती हैं बारह और दो चौदह हो गया, ठीक है, एक सौ अड़तालीस आंसर। यहाँ पर हमने ऐसे कर लिया सैंतीस सौ गुणे में सौ करके पच्चीस, ठीक है। कैलकुलेशन होनी चाहिए, जैसे भी हो फास्ट होनी चाहिए।
अगला सवाल करते हैं। अब ये सवाल है बिल्कुल आसान, ओरल करने की कोशिश करो ना। बी की आठ गुनी है, कौन ए, यानी कि बी कम कितना हो गया, सात कम हो गया, सात बटे में आठ गुणे में सौ, सौ बटे में आठ साढ़े बारह, बारह सत्ते चौरासी, आंसर। कहने का मतलब है ए बी, यानी कि ये आठ गुनी है, बी कितना कम हो गया सात, किससे, ए से, गुणे में सौ, और ये रेशियो आपको परसेंटेज याद होगा, ये साढ़े बारह परसेंट होता है, गुणे में सात, तो बारह सत्ते किया चौरासी, चौरासी से बड़ा केवल एक ही नंबर था, आंसर आ गया। बाकी पूरा कर लो, सात पंजे पैंतीस, चौरासी तीन सतासी दशमलव पाँच परसेंट आंसर। ठीक है, यही होता है, टाइम यहीं से बचेगा। आप सोच रहे हो कि टफ सवाल करके हम टाइम बचा लेंगे, तो भैया कोई नहीं बचा पाया, टाइम यहाँ से बचेगा, वो सवाल आसानी से हो जाएंगे। अगला सवाल, एक चुनाव में वोट डालने के लिए अधिकृत लोगों में से 90% लोगों ने अपने वोट डाले, डाले गए वोटों में से 80% वोट अवैध थे, विजेता को वैध वोटों में से 60% वोट प्राप्त हुए। यदि विजेता को इतने वोट प्राप्त हुए तो वोट डालने के लिए अधिकृत लोगों की संख्या कितनी है? ये भी बहुत आसान है भाई, टोटल वोट या सौ मान के कर लो या एक्स मान के कर लो, क्योंकि एक्स ही हमें निकालना तो हम इसी पर काम कर लेते हैं। नब्बे लोग, नब्बे परसेंट लोग क्या हो गए, लोगों ने अपने वोट डाले, ठीक है, इन्होंने वोट डाले, अस्सी परसेंट वोट वैध थे, अस्सी वैध हो गए, साठ परसेंट इसमें से विजेता को प्राप्त हुए और इसी का मान दिया गया था सिक्स फोर एट जीरो। अधिकृत लोगों का मान निकालना था तो हमें एक्स का ही मान निकालना था, इसका मतलब हम यहाँ पर भी हम डायरेक्ट कर सकते थे, लेकिन किया इसलिए नहीं कि हर जगह सही भी नहीं रहती चीज़ें। ठीक है, यहाँ पर ये जीरो इससे चला गया, इधर किया छः कम छः हो गया, जीरो छः अट्ठे अड़तालीस हो गया, इधर करेंगे बारह ने में एक सौ आठ हो गया, इधर करेंगे तो आठ एकम आठ, आठ पन्ना चालीस, कहीं पंद्रह के साथ जीरो लगे हैं दुनिया भर के, आंसर आ गया। अगला सवाल, दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्त इतना और उनका एचसीएफ इतना है, तो उनमें से एक संख्या 28 है तो दूसरी संख्या 28 से कितने परसेंट अधिक होगी? देखो फार्मूला आपको पता होगा, एलसीएम इंटू में एचसीएफ बराबर में फर्स्ट नंबर इंटू में सेकंड नंबर, तो दो सौ बावन गुणे में चौदह बराबर में 28, ये हो गया हमारे पास सेकंड नंबर। तो यहाँ से चौदह दूनी अट्ठाईस हो गया, दो से करेंगे दो एकम दो, दो दूनी चार, दो छक्के बारह, ये सेकंड नंबर आ गया। कह रहा था कि 28 से कितने परसेंट अधिक है, यानी कि अगर हम 126 लिखें, 28 लिखें, तो यहाँ पर 28 यानी कि चौदह दूनी अट्ठाईस हो गया, इधर करेंगे तो चौदह ने में एक सौ छब्बीस हो गया। भाई कितनी अधिक है, सात अधिक है, किससे, 28 वाले से, यानी कि दो से, तो दो पंजे दस हो गया, यानी कि दो पंजे दस, सात पंजे पैंतीस, साढ़े तीन सौ परसेंट अधिक है। अगला सवाल, एक परीक्षा में सुनीता के प्राप्तांक अनीता के प्राप्तांक के 90% के बराबर थे, जबकि अनीता के प्राप्तांक विनीता के प्राप्तांकों से 110% के बराबर थे। परीक्षा में सुनीता के प्राप्तांक इतने थे तो विनीता के प्राप्तांक ज्ञात कीजिए। देखो सुनीता अपॉन में अनीता इंटू में अनीता अपॉन में विनीता, ये कर लेंगे तो हमें यहाँ से किसका रेशियो मिलेगा, डायरेक्ट सुनीता और विनीता का रेशियो मिलेगा। हम यही कर लेते हैं भाई, 90% के बराबर थे अनीता के प्राप्तांकों के। अगर पहली कंडीशन के लिए अगर हम लिखें तो अनीता को 100 मिले तो सुनीता को 90 मिले होंगे, सौ के नब्बे परसेंट के बराबर ही तो मिल रहे हैं सुनीता को, अनीता के, बस खत्म हो गया यहाँ पर। फिर कह रहा था अनीता के प्राप्तांक विनीता के प्राप्तांकों से 110 परसेंट के बराबर है, यानी कि अगर विनीता को हमें 100 मिले हैं तो उसको 110 मिले होंगे, 100 का 110 परसेंट एक होता है, यानी कि अगर हमने इसको कैंसिल किया तो दो जीरो यहाँ से चले गए, यानी कि यहाँ पर आ गया ग्यारह नेम निन्यानवे बटे में सौ। हमें मान दिया गया तो इसका 198, हमें निकालना था विनीता, तो इसका दो गुना, इसका भी दो गुना, यानी कि कितना हो गया 200 आंसर आ गया। अगला सवाल करें, चलो फिर। एक फुटबॉल टीम अपने खेल खेले गए मैचों में से 40 परसेंट हार गई, यदि उसने 75 मैच जीते तो उसने खेलों के मैचों की संख्या क्या है? आसान है भाई, 60 हो गया, पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह चौकू साठ हो गया, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, आंसर आ गया। भाई टोटल 100 मैच रहे होंगे, 40 हार गई तो 60 जीत कोई, यानी कि 60 बराबर 75 दिया गया था, हमसे 100 बराबर पूछा गया था, तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह चौकू साठ गुणे में सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, आंसर आ गया। जितनी स्टेप से कटिंग करोगे उतना आप एग्जाम में फायदा लेके जाओगे, लेकिन एकदम से हो भी नहीं जाएगी, प्रैक्टिस यहाँ करनी पड़ेगी, हो जाती है बस। अगला सवाल, दो छात्रों ने एक प्रवेश परीक्षा में भाग लिया, उनमें से एक ने दूसरे से 15% अधिक अंक प्राप्त किए और उसके अंक उनके अंकों के योगफल के 80% के बराबर है, उनमें से प्रत्येक द्वारा प्राप्त अंक बताना। इसको देखो यहाँ लास्ट से पकड़ो, कह रहा था उन दोनों के सम के, यानी कि अगर मान लो 100 है तो जो नंबर है उसके अंक, पता नहीं किसके अंक भाई, जो 15 अधिक कर रहा था हमने ए मान लिया उसको, कह रहा था 20 15 अंक उसके अधिक थे, लेकिन ये 80 परसेंट था, यानी कि 20 चौकू 80, 20 पंजे 100, इसका मतलब बी बराबर कितना आ गया, एक आ गया। भाई नहीं समझे, ए प्लस बी बराबर पाँच है, ए बराबर चार है, तो बी बराबर वन होगा, तभी तो दोनों का सम पाँच आएगा। यानी कि इन दोनों का अगर सम देखें तो तीन बराबर हमको कितना दिया गया था, पंद्रह दिया गया था। अब यहाँ पर हमें निकालना क्या है, प्रत्येक द्वारा प्राप्त अंक निकालने हैं, यानी कि चार बराबर निकालेंगे तो बीस, एक बराबर निकालेंगे तो पाँच, ये आंसर आ गया। अगर नहीं कर पाते तो ऑप्शन का सहारा लेके हमें कर लेना था। कैसे कर लेते भाई, बीस पाँच पच्चीस किया, पच्चीस का अस्सी परसेंट करते, पच्चीस चौकू सौ और चार दूनी आठ, देखो दूसरा वाला बीस अपने आप निकल कर आ गया, बस खत्म हो गई। ऑप्शन से भी कर सकते थे, ठीक। अगला सवाल, किसी परीक्षा में जैक को 45 परसेंट अंक प्राप्त हुए, वह 18 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। पैंसठ परसेंट अंक प्राप्त हुए, उसे परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक न्यूनतम अंक 6 अंक अधिक प्राप्त हुए। परीक्षा में कोई भी अधिकतम अंक कितने अंक प्राप्त कर सकता है? ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा सवाल चेंज हुआ, कैसे, 45 परसेंट अठारह से अनुत्तीर्ण हुआ तो ये पास पहुंच गया, पैंसठ परसेंट प्लस का हो गया यहाँ पर छह अंक उसने अधिक प्राप्त कर लिया तो माइनस, क्योंकि ये भी हमने पासिंग पे पहुंचा लिया, ये भी हमने पासिंग पे पहुंचा लिया। अब हमें पता है परसेंटेज वालों का डिफरेंस होता है, नंबर का सम होता है, यानी कि डिफरेंस करेंगे जीरो छः से चार गया दो, बीस परसेंट बराबर अठारह छः चौबीस हो गया। सौ परसेंट बराबर निकालेंगे तो यहाँ से बीस पंजे सौ, और चौबीस पंजे एक सौ बीस, यानी कि टोटल 120 नंबर का एग्जाम रहा होगा। यानी कि यहाँ पर उसके पूछने का तरीका अलग हो गया। वो अगर ये पूछता कि टोटल कितने नंबर का पेपर था तब भी आंसर 120, कोई कितने अधिकतम नंबर ला सकता है 120, तब भी आंसर 120, क्योंकि ऐसा तो है नहीं 120 नंबर का पेपर 125 ले आओगे, ऐसा नहीं होता है। एसएससी में होता है नॉर्मलाइजेशन में, वो बात अलग है, लेकिन ये एकेडमिक की बात हो रही है। अगला सवाल, किसी परीक्षा में राकेश ने बावन बानवे परसेंट प्राप्त किए और उसी परीक्षा में किरण ने छियानवे परसेंट अंक प्राप्त किए। परीक्षा का पूर्णांक अंक इतना है तो राकेश और किरण दोनों द्वारा प्राप्त अंकों का योगफल कितना है? तो इसे हम अपने अकॉर्डिंग कर लें क्या? देखो भाई सौ सौ नंबर के दोनों पेपर रहे होंगे, ठीक है, एक ने बानवे परसेंट यानी कि बानवे लिया, एक ने छियानवे परसेंट यानी कि छियानवे लिया, दोनों ने छः दो आठ नौ नौ अठारह लिया, ठीक है, यानी कि हमने 200 माना था, इसी 200 का मान हमें दिया गया था 375, ठीक है। किसी यदि परीक्षा का पूर्णांक सॉरी 100 बराबर दिया गया था, 188 बराबर निकाल लो, तो पाँच दूनी दस हो गया, इधर करेंगे पाँच सत्ते पैंतीस पचम पच्चीस हो गया, इधर पंद्रह हो जाएगा, इधर पाँच चौको बीस हो गया, चार चौको सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस हो गया, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो गया, हासिल लगा दस, पंद्रह चौको साठ और दस सत्तर, यानी कि सात सौ पाँच आंसर। अब यहाँ पर सौ बराबर ही क्यों किया? क्यों भाई सौ नंबर का ही तो पेपर था, लेकिन दोनों ने अलग अलग नंबर प्राप्त किए थे तो सौ सौ अलग अलग लिख लिए, तो सौ बराबर इतना हो गया। अगर दो सौ बराबर मानते तो हमें तीन सौ पचहत्तर का दो गुना करना पड़ता, तब आंसर आता, लेकिन इतना करना क्यों है? अगला सवाल, ए और बी नामक दो बच्चों के पास कुछ टॉफियां हैं। यदि ए के पास आठ टॉफियां हैं और बी के पास कुल टॉफियों के पचास परसेंट से एक टॉफी अधिक है, तो बी के पास कितनी टॉफियां हैं? बहुत आसान, हमने मान ली अपनी तरफ से सौ टॉफियां हैं, पचास परसेंट से एक अधिक किसके पास है? बी के पास है। इसका मतलब है कि इसके पचास परसेंट से एक कम किसके पास रही होगी? ए के पास रही होगी। यानी कि अगर हम देखें तो पचास परसेंट माइनस का एक बराबर में आठ हो गया, तो पचास परसेंट बराबर कितना आ गया? नौ आ गया। यही हमें लिखना था, नौ प्लस का एक यानी कि बी का मान आ गया दस। अगला सवाल, ए की आय बी की आय से पच्चीस परसेंट कम है, जिसकी आय सी की आय से चालीस परसेंट अधिक है। सी की आय डी की आय से बीस परसेंट कम है, ए की आय सी की आय से कितने परसेंट अधिक है? तो हमें रिलेशन किसमें बताना है? ए और सी में बताना है, यानी कि इन भाई साहब की तो हमें जरूरत नहीं है। भाई कह रहा था कि ए अपॉन में बी और इंटू में बी अपॉन सी कर दें, कोई दिक्कत है? भाई कट जाएगा। पहली कंडीशन के लिए अगर हम लिखना चाहें तो कह रहा था 25 परसेंट कम है बी की आय से, तो बी की आय पहली कंडीशन में नीचे लिखी थी 100 होगी तो 25 परसेंट कम कर देंगे 75 हो गई। कह रहा था जिसकी आय, जिसकी आय का मतलब बी की आय सी से 40, सी की आय से 40 परसेंट अधिक है, यानी कि सी की आय अगर 100 है तो बी की आय 140 हो गई। यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि ए अपॉन सी बराबर ये आ जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौकू सौ और इंटू में 140 यानी कि चौदह बटे में दस, तो दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह हो गया, यानी कि सात तिया इक्कीस बटे में दस दूनी बीस हो गया।
कह रहा था सी की आय से कितने परसेंट अधिक है, तो सी की आय से एक अधिक है, बटे में बीस गुणे में सौ, यानी कि पांच परसेंट आंसर आ गया। अगला सवाल करें, चलो फिर। पचास लड़कियों और सत्तर लड़कों की एक कक्षा ने एक संगीत कार्यक्रम प्रायोजित किया। यदि 40 परसेंट लड़कियां और 50 परसेंट लड़कों ने भाग लिया तो लगभग कितने परसेंट कक्षा ने कक्षा ने कार्यक्रम में भाग लिया। अब यहाँ पर देखो परसेंटेज निकालना, 40 परसेंट लड़कियों ने, यानी कि 50 का 40 परसेंट, भाई इसका हम डायरेक्ट सोच रहे हैं 20 हो गया, 70 का 50 परसेंट पैंतीस हो गया, यानी कि इतने लोगों ने भाग लिया। टोटल थे कितने लोग, 120, यही तो टोटल लोग थे, समझ गए, गुणे में 100। तो यहाँ पर ये जीरो से जीरो चला गया, पाँच हो गया, तीन दो पाँच हो गया, बटे में बारह, यानी कि यहाँ पर ये कर लो, इधर करेंगे बारह चौक अड़तालीस हो गया, सात बचा, बारह छंग बहत्तर ज्यादा हो जाएगा तो कर देंगे बारह पंजे साठ, ठीक है, पैंतालीस परसेंट के आसपास। पैंतालीस के बाद देखो छियालीस तो लिखा नहीं, आंसर लगा दो। अगर छियालीस लिखा होता तो आपको थोड़ा और आगे जाना पड़ता, देखना पड़ता कि पॉइंट के बाद कहीं ऐसा तो नहीं छः सात आ रहा हो, तो राउंड ऑफ करके छियालीस भी आंसर हो जाता। अगर पैंतालीस दशमलव दो तीन ऐसे आ रहा हो तो पैंतालीस ही आंसर रहता। तो ये चीज़ें ध्यान रखना, पता लगे जल्दबाजी में लगा दो, क्योंकि यहाँ पर लगभग की बात कर रहा था। अगला सवाल, एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए एक विद्यार्थी कुल अंकों का 50 परसेंट लेना होता है। दो विषयों वाली परीक्षा में एक विद्यार्थी ने 200 अंकों के पहले विषय में 40 परसेंट प्राप्त किया। परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 150 अंकों के दूसरे विषय में न्यूनतम कितने परसेंट अंक प्राप्त करने चाहिए? देखो सिंपल है बहुत सवाल है। एक में उसने 40 परसेंट लिया, दूसरे का हमें पता नहीं है, ओवरऑल हमें 50 परसेंट पता। इन दोनों सब्जेक्टों में रेशियो क्या है, 200 और 150 का, यानी कि कैंसिल आउट हो गया, पाँच को बीस, पाँच तीन पंद्रह, एलिगेशन लगा दो, बात खत्म। यहाँ से हमने डिफरेंस किया तो ये आ गया हमारे पास 10, यानी कि तीन बराबर में 10 है, 10 आया तो चार बराबर में कितना होगा, चालीस बटे में तीन होगा। अब आपको ये भी पता है कि एलिगेशन में अगर एक नंबर छोटा है तो दूसरा बड़ा होगा, यानी कि ये वाला टर्म हमें निकालना तो 50 प्लस का 40 बटे में तीन हो जाएगा, तीन एकम तीन, तीन तरका नौ, पॉइंट तीन तरका नौ ऐसे चलेगा, यानी कि पचास दस साठ तिरसठ दशमलव तीन तीन परसेंट हमारा आंसर आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर ये नहीं, ये समझते हो ना कि यहाँ पर रेशियो ये नंबर का ही क्यों आया, क्योंकि आप जब भी परसेंटेज निकालते हो तो टोटल नंबर जो भी गेन किए, टोटल नंबर जो गेन किए हैं, ठीक है, यहाँ पर एग्जाम के टोटल नंबर, एग्जाम के टोटल नंबर इंटू में हंड्रेड करके निकालते हो परसेंटेज, तो यहाँ पर जो भी सापेक्ष में होता है उसी का रेशियो यहाँ पर नीचे आता है। ये हमेशा ध्यान रखना। कभी कभी हम प्रॉफिट वाले में प्रॉफिट परसेंटेज में भी लगा देते तो प्रॉफिट परसेंटेज ऐसे ही तो निकालते हैं, तो नीचे रेशियो जो भी आता है ना वो सीपी का आता है, यानी कि जो भी सापेक्ष में होगा उसी का रेशियो आता है। तो ये चीज आप समझ गए होंगे। अगला सवाल, एक चुनाव में केवल दो उम्मीदवार थे। विजयी प्रत्याशी को कुल मतों के 48 परसेंट मत प्राप्त हुए, उनके प्रतिद्वंदी को इतने मत मिले जो कुल मतों का 34 परसेंट था। कुछ मत अमान्य थे। चुनाव जीतने वाले उम्मीदवार की जीत का अंतर और अमान्य वोटों की संख्या कितनी है? देखो टोटल वोट हमने 100 माने, विजयी प्रत्याशी को 48 मिले और फिर कह रहा था प्रतिद्वंदी को अड़सठ सौ मत मिले जो कुल मतों का 34 परसेंट थे। यानी कि इतने तो वोट पड़े हैं तो कितने हमारे बेकार हो गए। इनको जोड़ लो, चालीस तीस सत्तर, सत्तर में बारह जोड़ देंगे बयासी हो जाएगा, बयासी यानी कि बचा कितना, अठारह परसेंट खराब हो गए। अब ये जो मान था वो किसका था, चौंतीस का मान था, यानी कि चौंतीस का मान अड़सठ सौ था। हमें देखो ऑप्शन देखना पड़ेगा, कैसा तो नहीं किसी में कुछ मैच है। देखो दूसरी कंडीशन में छत्तीस सौ मैच है, पहली कंडीशन में कुछ भी मैच नहीं, तो पहली कंडीशन में किस, किसका पूछा, जीतने वाले को, तो 48 का मान निकाल लेते हैं बस। तो चौंतीस दूनी अड़सठ हो गया और अड़तालीस दूनी छियानवे सौ वोट उसको मिले होंगे। अच्छा जीत का अंतर पूछा है इसीलिए नहीं आ रहा, कोई बात नहीं। तो भैया एक चीज बताओ, इन दोनों में जीत का अंतर कितना है, चौदह का अंतर है, तो यहाँ पर चौदह का मान निकाल लो, चौदह दूनी अट्ठाईस करेंगे यानी कि अट्ठाईस सौ आंसर आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर ये तो दो आ गया, दो गुणे में अठारह कर देते तो ये छत्तीस सौ आंसर आ जाता, किसका, ये आ जाता हमारा जो अमान्य वोट हो गए। आसान था। अगला सवाल, एक संख्या जब इतने से कम हो जाती है तो 217 बन जाती है। ठीक है, परसेंटेज की बात कर रहा है, इंग्लिश में सही लिखा है, इसका मतलब है साढ़े बाईस परसेंट कम हो रही है तो 217 बन गई। तो मान लो कोई चीज अगर 100 थी, साढ़े बाईस परसेंट कम कर दो, 100 से पूरा 23 घटा दो भाई साहब, तो कितना बचेगा, 23 घटाया 77, 10 से 5 गया 5, इतना बचा। इसका मान दिया गया था 217, संख्या में 100 का मान निकालना था, यानी कि 217 बटे में 775 इंटू में हो गया हमारे पास 1000। ठीक है, तो सात सात चौदह पाँच उन्नीस हो गया, यानी कि पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ हो गया, ये सात बार हो गया, सात चौक अट्ठाईस, यानी कि 280 नंबर रहा होगा। अगला सवाल, मजा आ रहा ना, टाइम वेस्ट नहीं हो रहा बिल्कुल भी, कंटिन्यू करते ही चल रहे हैं। यही देखो एक्चुअल में जब तक कंपटीशन की दुनिया में हो तब तक यही होना भी चाहिए। यहाँ पर फर्जी की बातें कर रहे हो अगर देख रहे हो ना तो दिक्कत वाली बात है, क्योंकि टाइम आपके पास कम है, पढ़ने के लिए बहुत है। पहले दिन इतने लोगों ने एक व्यापार मेले का दौरा किया, चौथे दिन एक संख्या घटकर इतनी हो गई, चौथे दिन कितने परसेंट लोग कम आए, बस डायरेक्ट निकालना था, ये कैंसिल से आउट कर दो। फिर यहाँ पर नौ छः पंद्रह, देखो आठ सौ पैंतालीस और वन सिक्स नाइन हो गया, तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर हो गया, तेरह छः अठहत्तर, तेरह पंजे पैंसठ हो गया, यानी कि तेरह कम तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, कितना हुआ, चार कम हुआ पाँच से, गुणे में सौ कर दो, यानी कि अस्सी परसेंट आंसर। आसान है। अगला सवाल, यदि किसी संख्या और उसके 25% के बीच अंतर 24 है तो संख्या कितनी होगी? किसी संख्या और उसके 25% यानी कि 75 का मान हमें 24 दिया था, 100 का मान निकालना था, तो 25 तिया पचहत्तर, पच्चीस चौकू सौ, तीन अट्ठे चौबीस, आठ चौक बत्तीस आंसर। भाई कोई संख्या 100 है, इसका 25% कितना होगा? 25, अंतर कितना हो गया? 75 हो गया। इसी का मान 24 दिया था, संख्या हमने 100 मानी, 100 बराबर निकाल लिया। अगला सवाल, अब ये सवाल देखो, परसेंटेज आपको हटाने हैं सबसे पहली बात तो, तो देखो परसेंटेज ऐसे ही हटा लो, ये परसेंटेज हटाओगे तो एक के बाद पॉइंट आ जाएगा। यहाँ पर परसेंटेज ये हटाना, ये दो जीरो कर दो, एक जीरो इससे चला गया, ये पॉइंट हट के पॉइंट टू आ गया, यानी कि यहाँ पर पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर हो गया, हासिल लगा सत्रह हो गया, पच्चीस दूनी पचास और दस साठ यानी कि सड़सठ हो गया, एक के बाद पॉइंट आ गया, पॉइंट टू आ गया, यानी कि पाँच दो सात हो गया। अच्छा घटाना है तो तीन कर दो, यानी कि सड़सठ दशमलव तीन आंसर आ गया। ये कैलकुलेशन थी, जितनी जल्दी जो सोच लेगा वह ठीक है। अगर अब यही चीज आप अगर रफ सीट में कर रहे हैं बढ़िया से रचा के एक एक चीज लिख के, तो टाइम बचेगा कैसे, बचे ही नहीं पाएगा। एक संख्या में पहले 20% की कमी की जाती है, फिर 15% की वृद्धि, इस प्रकार प्राप्त संख्या वास्तविक संख्या से 64 कम है, तो वास्तविक संख्या क्या होगी? अब इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हैं, तीन तरीके से एक्चुअल में। जो फार्मूला पता है उससे कर सकते हैं, सक्सेसिव से कर सकते हैं, या फिर रेशियो आप बना के डायरेक्ट उधर पहुंच सकते हैं। ठीक है, जैसे भी करना चाहो। सक्सेसिव ऐसे में ज्यादा बेटर रहता है क्योंकि आपको लास्ट टर्म पे पहुंचना है, तो वो चीज होती है यहाँ पर। तो 20% कमी का मतलब हो गया एक बटे में पांच, पांच से चार हो गया, पंद्रह की वृद्धि, पांच तीन पंद्रह, पांच दूनी दस, यानी कि बीस से तेईस हो गया, तो चार पंजे बीस हो गया, ठीक है, पचम पच्चीस, ये तेईस हो गया। संख्या से चौसठ कम है, हमारे हिसाब से कितना कम है भाई, दो, दो का मान चौसठ है, वास्तविक संख्या पच्चीस का मान निकालना, यही तो वास्तविक मान ही है, तभी तो अंतर हमने कर लिया, नहीं तो कैसे होता। ये हो गया बत्तीस गुणे में पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर और पाँच अस्सी आंसर। अगला सवाल, एक छात्र को मनोविज्ञान में उत्तीर्ण होने के लिए 20% अंक चाहिए, उसे 10% अंक प्राप्त हुए और वे 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक चाहिए? भाई दोनों में डिफरेंस कितना है, 10 का है, 10 बराबर में 20 हो गया, 20 बराबर में निकालेंगे तो दो गुना हो गया, इसका दो गुना 40 आंसर आ गया। भाई टोटल अगर हम मान लो 100 मान लेते तो 20% अंक 20 हो गया, लेकिन मिले उसे 10% अंक, दोनों में अंतर कितना रहा भाई 10 का। हमारे हिसाब से 10 नंबर कम मिले तो फेल हो गया, क्वेश्चन में 20 कह रहा था, तो हम यहाँ पर 100 बराबर निकालेंगे तो अरे सॉरी कितना निकालना था उत्तीर्ण होने के लिए, उत्तीर्ण अंक होने के लिए 20 चाहिए था, तो 20 का मान हमने निकाल लिया 40 आंसर। ठीक है, आसान था। अगला सवाल, यदि एक परिवार द्वारा उपभोग की जाने वाली किराने की वस्तु की कीमत में 25% की वृद्धि, उसकी खपत में कितने परसेंट की कमी होनी चाहिए, इस सामान पर होने वाले व्यय को अपरिवर्तित रखा जाए। आंसर रेशियो बताया था, गोल्डन रेशियो, सोलह से दो बटे में तीन परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट। भाई उसने इतनी वृद्धि की ना तो कम करने के लिए बीस पे आना पड़ेगा, आंसर आ गया।
ठीक है, अब यहाँ पर 25% मतलब वो क्या होता है, एक बटे में चार, यानी कि चार से प्राइस क्या हो गया, पांच हो गया। यानी कि अब हम यहाँ पर अगर देखो ये प्राइस है, कंजम्पशन की बात करें तो पांच से चार करना पड़ेगा, जस्ट इसका अपोजिट करना पड़ता है कंजम्पशन, क्योंकि हमें प्राइस चेंज नहीं करना। यहाँ पर प्रोडक्ट बीस आ रहा है, यहाँ पर भी तो परिवर्तित रहा बस। यहाँ पर देखो खपत में हमने कितनी कमी कर दी, एक की कमी कर दी, किसमें, पांच में, गुणे में सौ, बीस परसेंट। ऐसे भी आ जाएगा, अगर आपको ये याद होगा तब भी आ जाएगा। अगला सवाल करें, अब अगला क्या कर रहे हैं, चलो भाई सौ क्वेश्चन हो गए हैं। अब यही होता है कि अब मैंने जैसे सौ क्वेश्चन ये करवाए तो थोड़ा सा थक गया हूँ। अब यही अगर मुझे क्वेश्चन रीड नहीं करने पड़ते, आप लोग कर लेते तो ये और आगे तक जा सकता था, लेकिन कोई नहीं, आप लोगों को जैसा मंजूर था वैसे आप लोगों ने किया, ठीक है। <laughs> डिमांड रखने का मौका दिया ना, इसलिए ये सब कुछ हो गया, नहीं देता तो कुछ नहीं होता। कोई बात नहीं, आप लोगों को बस समझ में आना चाहिए, पेपर निकलना चाहिए और एकदम बिंदास रिवीजन होना चाहिए। बहुत कम समय में आप क्वेश्चन कर रहे हैं, ये आपने अंदाजा कर लिया होगा। और ट्रस्ट बनाए रखना, पूरी सीरीज खत्म होगी, चाहे जैसे भी हो खत्म जरूर होगी, ठीक है। बस साथ साथ पढ़ते रहना, बाकी अपनी तरफ से भी थोड़ा फोर्स लगाए रहना, ऐसा ना हो पूरे मेरे ही ऊपर डिपेंडेंट हो गए, मैं तो बुक कराऊंगा तो थोड़ा तो टाइम लगेगा, ठीक है। और सबसे ज़रूरी बात है, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर लिखना है कि चीज़ें समझ में आ रही कि नहीं आ रही और कैसा क्या चल रहा है, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।